नमस्कार, स्वागत है आप सभी का GYAN GANGA चैनल पर। शुरू करते हैं 16 अक्टूबर 2022 दिन रविवार की Choghadiya मुहूर्त। लेकिन वीडियो शुरू करने से पहले अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं और अभी तक आपने इसे सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्रतिदिन Choghadiya मुहूर्त की जानकारी प्राप्त करने के लिए आज ही मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। साथ में बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए ताकि आपको मेरे वीडियोस की नोटिफिकेशन मिलती रहे। वीडियो अच्छा लगे तो उसे लाइक और शेयर करना बिल्कुल मत भूलिए। तो चलिए शुरू करते हैं रविवार की Choghadiya मुहूर्त। सूर्योदय होगा सुबह छह बजकर बाईस मिनट पर, सूर्यास्त होगा शाम के पाँच बजकर इक्यावन मिनट पर। अभिजीत मुहूर्त का समय रहेगा सुबह ग्यारह बजकर तैंतालीस मिनट से बारह बजकर उनतीस मिनट तक और राहु काल का समय रहेगा शाम के चार बजकर पच्चीस मिनट से पाँच बजकर इक्यावन मिनट तक। दिन की चौघड़ियों के शुभ मुहूर्त इस प्रकार रहेंगे। चर चौघड़ियों का समय रहेगा सुबह सात बजकर अड़तालीस मिनट से नौ बजकर चौदह मिनट तक। लाभ चौघड़ियों का समय रहेगा सुबह नौ बजकर चौदह मिनट से दस बजकर चालीस मिनट तक। अमृत चौघड़ियों का समय रहेगा सुबह दस बजकर चालीस मिनट से दोपहर बारह बजकर चार मिनट तक। अमृत चौघड़ियों के समय सभी प्रकार के शुभ एवं मांगलिक कार्य किए जा सकते हैं, लेकिन इस समय वारबेला भी लग रही है और वारबेला के समय किए गए शुभ एवं मांगलिक कार्य फलदायी नहीं रहते, इसलिए इस मुहूर्त को त्यागना ही उचित है। शुभ चौघड़ियों का समय रहेगा दोपहर एक बजकर बत्तीस मिनट से दो बजकर उनसठ मिनट तक। रात की चौघड़ियों के शुभ मुहूर्त इस प्रकार रहेंगे। शुभ चौघड़ियों का समय रहेगा शाम के पाँच बजकर इक्यावन मिनट से सात बजकर पच्चीस मिनट तक। अमृत चौघड़ियों का समय रहेगा शाम के सात बजकर पच्चीस मिनट से आठ बजकर उनसठ मिनट तक। अमृत चौघड़ियों के समय सभी प्रकार के शुभ एवं मांगलिक कार्य किए जा सकते हैं। चर चौघड़ियों का समय रहेगा रात के आठ बजकर उनसठ मिनट से दस बजकर तैंतीस मिनट तक। लाभ चौघड़ियों का समय रहेगा रात के एक बजकर इकतालीस मिनट से तीन बजकर पंद्रह मिनट तक। लेकिन इस समय कालात्रि भी लग रही है और कालात्रि के समय किए गए शुभ एवं मांगलिक कार्य फलदायी नहीं रहते, इसलिए इस मुहूर्त को त्यागना ही उचित है। शुभ चौघड़ियों का समय रहेगा सत्रह अक्टूबर की सुबह चार बजकर उनचास मिनट से छह बजकर तेईस मिनट तक। तो ये थी जानकारी रविवार के Choghadiya मुहूर्त की। मेरे वीडियो में अंत तक बने रहने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। फिर मिलेंगे किसी नए वीडियो के साथ।